तो लो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो आज की इस वीडियो में Indo option trading platform के बारे में हम बात करने वाले हैं। इस एप्लीकेशन का हम यहाँ पर complete review करने वाले हैं, कंप्लीट आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देने वाला है। आपको यहाँ पर withdrawal कैसे करना है, deposit कैसे करना है, withdrawal और deposit के अंदर जो प्रॉब्लम्स आ रही है उनका यहाँ पर समाधान क्या है, यहाँ पर हमें ट्रेडिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, एप्लीकेशन को यूज करना है या नहीं करना है, एप्लीकेशन real है या fake है, सभी option के बारे में आपको complete information यहाँ पर देने वाला हूँ और complete review करने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर छूट ना पाए। इसके बारे में बेसिक्स यहाँ पर मैं बात बताऊँ एप्लीकेशन के बारे में, तो यहाँ पर इसके पाँच हज़ार के डाउनलोड्स हो चुके हैं। यहाँ पर 4.7 के आसपास रेटिंग है और यहाँ पर 225 के आसपास इसके रिव्यू हो चुके हैं अभी तक। अब इस एप्लीकेशन के बारे में हम बात कर लेते हैं जिसका नाम है Indo option trading platform. जब इस एप्लीकेशन के अंदर हम यहाँ पर आते हैं तो सबसे पहले हमसे हमें जो सारी परमिशन होती है, जो यहाँ पर फ़ोन स्टोरेज की होता है, हमारा मेमोरी स्टोरेज होता है, एसडी कार्ड का स्टोरेज होता है, सारी परमिशन हमसे सबसे पहले यहाँ पर मांगी जाती है। यहाँ पर जो है, यहाँ पर इसमें लॉगिन करने का केवल एक ही option मिलता है, वो यहाँ पर गूगल का। अब इस एप्लीकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे तो दस हज़ार रुपये हमें यहाँ पर डेमो अकाउंट के अंदर दिए जाते हैं ताकि हम यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकें, कुछ सीख सकें कि ट्रेडिंग कैसे की जाती है। यहाँ पर जो ग्राफिक हमें देखने के लिए मिलता है वो हमें लाइनिंग चार्ट यानी ग्राफिक चार्ट में मिलता है, लाइनिंग के अंदर देखने के लिए मिलता है। और ये मैं हमेशा कहता हूँ कि लाइनिंग चार्ट को समझना हर किसी के बात बस की बात नहीं है। यहाँ पर जो है काफ़ी मुश्किल रहता है इसे समझना, क्योंकि इसके अंदर जो हमें एक मिनट का जो टाइमिंग दिया जाता है, तीन मिनट का टाइमिंग दिया जाता है, उसके अंदर ट्रेडिंग करना यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है। सबसे पहले आप यहाँ पर जो है इसे जूम आउट और जूमिंग बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। अगर मान लीजिए जिस करेंसीज के अंदर आप यहाँ पर investment कर रहे हैं उसके यहाँ पर देखना चाहते हैं कि इसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा अप की ओर जा रही थी या डाउन की ओर जा रही थी। जैसे मान लीजिए यहाँ पर बिटकॉइन के अभी यहाँ पर वैल्यू चल रही है, आप ये देखना चाहते हैं कि 15 मिनट, 30 मिनट, एक घंटे पहले भाई इस करेंसीज की वैल्यू सबसे ज़्यादा अप की ओर जा रही थी या डाउन की ओर जा रही थी। तो इसके लिए आपको यहाँ पर जो टाइमिंग दिया गया है इस पर आपको क्लिक करना होगा, तभी आप यहाँ पर देख पाएंगे। जैसे 15 मिनट, 30 मिनट आप देख सकते हैं। इसके अलावा एक घंटे का आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर वी आकार की आकृति यहाँ पर बनाई जा रही थी। और ये जो टाइमिंग होता है ये केवल टाइमिंग फ्रेम का होता है, इसे टाइमिंग फ्रेम बोला जाता है एप्लीकेशन के अंदर। अब हम बात कर लेते हैं investment के बारे में। Investment आप यहाँ पर बीस रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं, मैक्सिमम आप यहाँ पर जो है बढ़ा भी सकते हैं, जितना आपकी मर्जी। यहाँ पर पाँच हज़ार, छः हज़ार रुपये कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये का मैक्सिमम ट्रेड यहाँ पर रखा गया, आप खुद ब खुद देख सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा यहाँ पर मैं आगे नहीं बढ़ा पा रहा हूँ। तो इसका फिलहाल यहाँ पर जो मैक्सिमम ट्रेड पाँच सौ रुपये रखा गया है।
अगर मान लीजिए आप प्रिडिक्शन कर रहे हैं इसके यहाँ पर एक मिनट तीन मिनट के लिए आप अगर टाइमिंग के हिसाब से प्रिडिक्शन करना चाहते हैं तो आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक मिनट का और दूसरा मिलता है आपको तीन मिनट का। इसके अलावा आपको ऑप्शन नहीं मिलता है कि आप दस मिनट के लिए या पाँच मिनट के लिए या पंद्रह मिनट के लिए ट्रेड करना चाहते हैं, क्योंकि कई ट्रेडर होते हैं ऐसे या बड़े ट्रेडर होते हैं वो लगभग एक मिनट के अंदर कभी ट्रेड नहीं करते हैं। ये हकीकत बात है। आप देखेंगे वो यहाँ पर आधे घंटे के लिए या पंद्रह मिनट के लिए या बीस मिनट के लिए ट्रेड करते हैं। बीस मिनट के दो टाइम के हिसाब से वो ट्रेड करते हैं। एक मिनट के लिए कभी ये नहीं करते हैं कि एक मिनट के अंदर यहाँ पर पैसा विन कर जाएंगे। आप यूट्यूब पर सर्च करके देखेंगे जो ट्रेडिंग आपको लाइव करके दिखाते हैं वो हमेशा ही एक मिनट में कभी नहीं ट्रेड नहीं करते हैं, एक मिनट में कभी पैसा विन नहीं करते हैं, वो लंबे टाइम के लिए ट्रेड करते हैं। इसके अलावा आपको मिल जाता है वन जो है क्लिक का ऑप्शन, जिसे अगर आप अलाउ कर देते हैं तो आपका ऑटोमेटिक ट्रेड लग जाएगा। डेनी करते हैं तो आपसे पूछा जाएगा कि आप ट्रेड लगाना चाहते हैं या नहीं लगाना चाहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर करेंसीज के बारे में। करेंसी पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने केवल और केवल पांच करेंसीज ओपन है, जिसकी वैल्यू है बिटकॉइन की यहाँ पर सेवेंटी सिक्स परसेंट, इथेरियम की है सेवेंटी फोर परसेंट, चैन लिंक की है यहाँ पर फिफ्टी परसेंट, बाकी लाइट कॉइन की टेन परसेंट और बाकी की टेन परसेंट है। तो मुझे नहीं लगता है कि ये करेंसीज हमारे लिए बेनिफिशियल एकदम रहने वाली है, क्योंकि मुझे इस करेंसी में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है। बिटकॉइन की अगर हम बात करें यहाँ पर केवल केवल और हमें सौ रुपये इन्वेस्टमेंट करेंगे तो छिहत्तर रुपये का प्रॉफिट दे देगी। लेकिन मान लीजिए ऐसा तो नहीं है ना कि हर बार हम यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर ही इन्वेस्टमेंट करेंगे, बाकी करेंसीज के ऑप्शन तो हमें यहाँ पर बेकार है, क्योंकि हमें इन्वेस्टमेंट अगर करेंगे तो हमारा कुछ प्रॉफिट भी नहीं आएगा, बेनिफिट यहाँ पर कुछ भी नहीं है हमें। तो मुझे नहीं लगता है ये करेंसीज आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाली है। एकदम यहाँ पर जो है घटिया तरीके से यहाँ पर करेंसी दी गई इसके अंदर। अब हम बात कर लेते हैं बाकी के ऑप्शन के बारे में। यहाँ पर अबाउट के सेक्शन में आ जाते हैं। जैसे हम यहाँ पर अबाउट के सेक्शन में आते हैं तो हमारे जो इस एप्लीकेशन के है कुछ यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है। हेल्प वाले में आ जाते हैं, जिसके अंदर आप यहाँ पर चैट, वीडियो ट्यूटोरियल, फैक्स का ऑप्शन मिल जाता है। ये कस्टमर सपोर्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो आपको मैं आगे बता दूंगा। डिटेल्स में आ जाते हैं, डील्स में आ जाते हैं, जिसके अंदर आप real या डेमो अकाउंट के अंदर जो ट्रेड करते हैं वो आपको यहाँ पर हिस्ट्री दी जाती है। अब आ जाते हैं माई अकाउंट के अंदर। माई अकाउंट के अंदर सबसे पहले जब यहाँ पर हम आते हैं तो डिपॉजिट पर हम क्लिक करते हैं। डिपॉजिट पर जब हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने होता है phone number and verify the code. कहने का मतलब अगर आप डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आपको मोबाइल नंबर डालना होगा और आपको ओ टी पी यहाँ पर डालना होगा, तभी आप यहाँ पर डिपॉजिट कर पाएंगे। कारण ये है कि सबसे पहले जब यहाँ पर हम अकाउंट क्रिएट करते हैं तो हमें केवल और केवल गूगल का ऑप्शन मिलता है, वहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर नहीं डालते हैं। तो डिपॉजिट करने के लिए आपको ये सारी डिटेल डालनी पड़ती है। अब आ जाते हैं बैक विड्रॉल करने पर हमें यहाँ पर डिपॉजिट सबसे पहले जो मोबाइल नंबर है तो वो डालना पड़ेगा, डिपॉजिट करना पड़ेगा, real अकाउंट के अंदर ट्रेड करना पड़ेगा, तभी हम यहाँ पर विड्रॉल कर पाएंगे, खुद ब खुद देख सकते हैं। ट्रांजैक्शन की अगर मैं बात करूँ तो वहाँ पर विड्रॉल, डिपॉजिट ये सारा ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। अब आते हैं प्रोफाइल सेक्शन के अंदर, जिसके अंदर मान लीजिए अगर आप यहाँ पर विड्रॉल करते हैं अगर आप विड्रॉल करते हैं तो आपको केवाईसी करनी ही पड़ेगी। केवाईसी का मतलब है आपको बैंक डिटेल देनी पड़ेगी, पैन कार्ड आपको यहाँ पर नंबर देना होगा, आधार कार्ड का नंबर देना होगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर मिल जाता है bank account name behind the phone number, जो आप डिपॉजिट के लिए फ़ोन नंबर देते हैं। इसके अलावा आप अगर कोई दूसरा फ़ोन नंबर देना चाहते हैं तो वो दे सकते हैं। केवाईसी के लिए आप खुद ब खुद देख सकते हैं, full name, PAN card, date of birth, select the state, ये सारी प्रोसेस आपसे ली जाती है। अब आपको डिसाइड खुद ब खुद कर लेना है कि आपको यहाँ पर जो है इन्वेस्टमेंट करना है या नहीं करना है। शायद हो सकता है कि आप ऐसा सोचेंगे इंडो ऑप्शन का है तो यहाँ पर आप सोचेंगे भाई हमारा इंडिया का है, यहाँ पर हमारा जो है इंडियन एप्लीकेशन है तो हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। देखिए एक चीज़ यहाँ पर ये कहूँगा कि आप इंडिया के नाम से ये मत सोचना कि आप पैसा इन्वेस्टमेंट कर देंगे, क्योंकि आज इंडिया के नाम पर बहुत सारे लोग यहाँ पर फ्रॉड भी कर रहे हैं ट्रेडिंग के नाम पर, तो इनसे चीज़ों से बच के रहना आपको। यहाँ पर शेयर का ऑप्शन मिल जाता है, सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, जिसके अंदर प्राइवेसी, टीम, सर्विस का चेक अपडेट का, लॉग आउट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। हेल्प वाले पर जैसे आप यहाँ पर वापस टैप करेंगे तो आपको यहाँ पर जो है हेल्प वाले पर आ जाना है, यहाँ पर सपोर्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर सपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाता है कस्टमर सपोर्ट का। अगर आप विड्रॉल डिपॉजिट आपका विड्रॉल यहाँ पर नहीं हुआ है, जैसे आपका यहाँ पर पैसा real अकाउंट से कट गया लेकिन बैंक अकाउंट के अंदर नहीं पहुँचा है, या बैंक अकाउंट से कट गया है लेकिन real अकाउंट के अंदर आपका डिपॉजिट नहीं हुआ है, तो आप इनसे डायरेक्टली बात कर सकते हैं। सारी प्रोसेस आपको यहाँ पर दी गई है, क्योंकि ये हकीकत है। जब मैंने यहाँ पर कुछ टाइम पहले यहाँ पर कल या परसों के आसपास जब ओके ऑप्शन पर मैंने एप्लीकेशन पर जैसे वीडियो बनाया तो एक बंदे ने कमेंट किया कि विड्रॉल तो हमने यहाँ पर किया लेकिन हमारा पैसा real अकाउंट के अंदर नहीं पहुँचा है। और ये मैंने वीडियो के अंदर पहले बोला था कि ऐसी समस्या लगभग हो सकती है, कई लोगों को आई है। और इस एप्लीकेशन के अंदर ये मेरा दावा है कि अगर दस हज़ार के आसपास डाउनलोड्स होंगे इस एप्लीकेशन, तो कम से कम आप लोगों को यहाँ पर जो है कम से कम एक हज़ार लोगों को, या कम से अगर बात करूँ पाँच सौ छः सौ लोगों को ये प्रॉब्लम ज़रूर आएगी डिपॉजिट या विड्रॉल की। तो इसलिए आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेके ज़रूर रखें। दूसरी बात, अगर जो वीडियो को देख रहे हैं वो पहले सुन ले कि यहाँ पर आपको वीडियो को यूज़ बिल्कुल जो है यहाँ पर सॉरी एप्लीकेशन को यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि अगर ये एप्लीकेशन को आप यूज़ करेंगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन आपको देनी होगी, पैन कार्ड की सारी प्रोसेस आपको यहाँ पर बतानी होगी, तो इन चीज़ों से आपको बच के रहना है। मैं आपके बेनिफिट के लिए बोल रहा हूँ, बाकी अगर आप लोग यूज़ करना चाहते हैं तो अपने दम पर हंड्रेड परसेंट रिस्क पर यूज़ कर सकते हैं। कारण आपको मैंने पहले बता दिया है कि यूज़ क्यों नहीं करना एप्लीकेशन को, क्योंकि हमें यहाँ पर प्रिडिक्शन के लिए कोई टाइम अच्छे से नहीं मिलता है, इंडिकेटर सिग्नल का ऑप्शन कुछ भी हमें ऐसे रिसोर्स नहीं मिलते हैं यहाँ पर जिससे हम यहाँ पर बेहतर ट्रेडिंग कर पाएँ। दूसरा, आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन हमसे मांगी जाती है, क्योंकि हम अभी नहीं कर सकते एप्लीकेशन real है या fake है।
हाँ, ये ज़रूर है कि हम यहाँ पर अगर ट्रेडिंग करते हैं या किसी भी डिजिटल करेंसी के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वहाँ से हमसे केवाईसी कराई जाती है, क्योंकि लगभग पचास हज़ार के ऊपर जब इनकम हमारे यहाँ पर करते हैं, विड्रॉल डिपॉजिट या लेन देन हम करते हैं तो वहाँ पर पैन कार्ड ज़रूर मांगा जाता है। जैसे ओलंपिया ट्रेड या बिनोमो की बात करूँ, आई क्यू ऑप्शन की बात करूँ तो वहाँ पर भी केवाईसी होती है, पैन कार्ड सारी डिटेल मांगी जाती है। लेकिन इस एप्लीकेशन के अंदर मुझे लगता है कहीं ना कहीं हमारे साथ फ्रॉड हो सकता है। मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ कि हमारे साथ फ्रॉड हो गई, हो सकता है। और कई लोग मुझे यहाँ पर जो है डाउट्स है कि यहाँ पर कई लोगों को फ्रॉड हुआ है, वहाँ पर डिपॉजिट या विड्रॉल नहीं हुआ है। क्योंकि जब हम पैन कार्ड या डालते हैं, सारी केवाईसी करते हैं तो हमें विड्रॉल या डिपॉजिट की कोई प्रॉब्लम आनी ही नहीं चाहिए। पहले बात तो ये, क्योंकि हमने सारा प्रोसेस पहले कर दिया है कि हाँ हम कितना भी अब विड्रॉल कर सकते हैं, कितना भी अब डिपॉजिट कर सकते हैं, इसीलिए हमसे केवाईसी कराई जाती है क्योंकि हम पैसों की वहाँ पर लिमिट यहाँ पर डिसाइड नहीं रहती है, हम अगर केवाईसी कर दे हैं कर देते हैं तो। बाकी आप लोग यहाँ पर खुद ब खुद सोच लेना, एक, एक, एक जो यहाँ पर एप्लीकेशन को यूज करना है या नहीं करना है। मैं यही कहूँगा कि आप लोग एप्लीकेशन को यूज़ ना करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है, आपका पैसा यहाँ पर डूबने से बच जाएगा। बाकी आप लोगों को डिसाइड कर लेना है कि यूज करना है या नहीं करना है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।